बाकी का मुझे उतना आइडिया नहीं संगठनी धांचे का सब का इसा ही होगा भाजापा का आइडिया है इस वक्त मेरे दिमाग में प्रदेश अध्यक्ष और महामंत्री संगठन दो को छोड़कर किसी का खर्चा पार्टी नहीं देती आने जाने का रुकने का कहीं का क्या जैसे भारत का यूपी का सामान्य व्यक्ति बिक्रम आटो नहीं कर सकता वैसे गारियां दाउर रहती हैं और सुबह लगनों मिलो आके उले आए और दिल्ली आओ आए नो बज़े फ्लाइट ले लेता हूं कहां से ले लेते हैं का से ले लेते हैं पार्टी तो खर्चा देने किसी को प्रवास का भी पैसा नहीं कहीं आने जाने का खर्चा नहीं किसी को हो रहा है ना हो रहा है ना दो चार गाड़ियां भी साथ चल रही है चार चेले भी चल रहे हैं यह जनता है बड़ी समझदारे में तो सब जानती है इसमें दस-पांच लोगों का चहरा दिखा के हम चीज़ों को डाइलूट नहीं कर सकते हैं यह वो राजनीती दक नहीं है जो जिस भट्टी से तपके लोग आजादी की लड़ाई के निकले थे नाया अब राजनीती सुविधासंपन लोगों का कारूबार है उनकी घरों में आप जाएए ब्यजान आपको गेट से दिखता इए उनकी बर्तन में दिखेगा उनकी चाल में दिखेगा ड्याल में दिखेगा कपड़े में दिखेगा सोफे में दिखेगा, टेबिल में दिखेगा, कोई नहीं बात बता रहा हूं क्या, भारत के आदमी ने पूरी उम्र संघर्ष करता है, तो एक एलाईजी नहीं बना पाता है अपने लिए, और उधरवालों की कोठियां सटा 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 सट बनती जाते हैं, जो कारोबार कर रहे हैं, जो नौकरी कर रहे हैं, वो आर्थिक उतरख्य कर रहे हैं, समझ में आता है, मैं उन राजनेता हूँ पर कभी सवाल नहीं उठाता जिनके कारोबार है और जो इंकम्टेक्स देते हैं भारी मात्रा में कमल लाथ है प्रफुल्व पटे ले बहुत सारे मेरे मित्र है जो आपनी 500-700-800 करोन रुपया इंकम्टेक्स दे रहा उसके कुर्टे पर सवाल उठाएंगे नहीं लेकिन जो कर आप मैं तो कुछ नहीं हूँ वाई जब मैं तो राष्ट सेवाई में दिन बार हूँ उसके से तो कुर्टे का सवाल पूठेगा मूल पर पष्ट नहीं हैं इसने इस बात को मान लेना चाहिए गाओ गाओ शहर शहर लोग देखते नहीं क्या कि आपकी बिल्डिंग भविस से भवितर होती जा रही है आपकी घडिया मेहगी से महंगी होती जा रही है कौन आ रहा है वहां उसे आल्टो से चल रहा है कुछ आल्टो से नहीं ना युवा मोर्चा में भी आपको कुछ तो फार्चुनर इनोबा चाहिए आल्टो बाला को घुसने ने देता कोई जहां से आती है कि जहां से आती है वहीं से राजनीती में पलीशन आता है प्रदूश्न आता है राजनीत में आने वाली हर फार्चिनर राजनीतिक कारिकर्ता को ब्रिष्ट करती है हर वार धाई सो रुपया जो धुलाई कर जाता कुर्टे का रोहिद बाबु वो भारत की राजनीति को प्रदूशित करता है जिस दिन अपना कुर्टा खुद दो के सुखाने लगोगे अरगनी पे उस दिन आंक में आंक डाल के राजनीत हो पाईगी अन्यथा नहीं धन्यवाद अन्यवाद